आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Redmi या फिर mi के फ़ोन में फ्रंट कैमरा वर्क नहीं कर रहा है, यानी कि अगर आपके फ़ोन का फ्रंट कैमरा सेल्फी कैमरा काम नहीं कर रहा है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। आपको यहाँ पर इसके लिए अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेटिंग्स आपको मिलेगा, इसे ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए और नीचे आने के बाद आपको मिलेगा एक ऐप्स का ऑप्शन। ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज ऐप्स। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो आप सेटिंग्स में आकर ऊपर सर्च पर क्लिक करके सर्च कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद मैनेज ऐप्स में जाइए। उसके बाद आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। अब आपको सर्च करना है यहाँ पर कैमरा। आप देख सकते हैं इस टाइप से आपको मिल जाएगा। कैमरा पर क्लिक करके आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा फोर्स स्टॉप। फोर्स स्टॉप पर क्लिक करिए, उसके बाद ओके करिए। एक ऑप्शन मिलेगा राइट साइड में क्लियर डेटा, इस पर क्लिक करके आपको क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करना है, उसके बाद ओके करना है। आप स्टोरेज पर क्लिक करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा ये ऑप्शन, इस पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा, उसके बाद ओके करिए। कोई डेटा आपका डिलीट नहीं होगा ये करने से। और बैक आइए, उसके बाद आपको मिलेगा ऐप परमिशन, इस पर क्लिक करके आपको चेक करना है अगर आपकी कैमरा की परमिशन इस टाइप से अलाउ नहीं है तो कैमरा की परमिशन पर क्लिक करके allow only while using the app पर क्लिक करके बैक आ जाइए और सारी परमिशन आपको अलाउ कर देनी है यहाँ पर कैमरा के लिए। और ये सब सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद अपने फ़ोन को आपको बंद करके चालू करना है और आपकी उसके बाद प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। आप देख सकते हैं आपके फ़ोन का फ्रंट कैमरा वर्क करने लग जाएगा। उसके बाद भी अगर वर्क नहीं करता है तो यहाँ पर हो सकता है आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम होगी, यानी कि हार्डवेयर इशू होगा, तो यहाँ पर हो सकता है आपको अपने फ़ोन को सर्विस सेंटर पर रिपेयर कराना पड़े। तो आप दिखा सकते हैं अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर पर, वहाँ पर आपकी प्रॉब्लम ठीक कर दी जाएगी। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।